तार भारत लाइब देख रहे हैं आप राष्टिये जनतादल अपने नए अध्यक्ष की ओर बढ़ चली है जगदारान सिंग ने कई बार इस्तिपे की बात तक कह दी है और जगदारान सिंग सारीरिक रूप से अब अस्वस्त है जिसको लेकर उन्होंने इस्तिपे की पेश क करने वाली है इस बैठक में राष्टिया द्यक्ष के साथ साथ परदेश अध्यक्ष पर भी चर्चा की जाएगी राष्टिया द्यक्ष की अगर बात करें तो तेजस्वी का नाम सबसे आगे है और संभावता तेजस्वी यादों के नाम पर मुहर लग ही गई है इसलिए क लालुपरसाद यादों ने कई आधिकारिक फैसले के लिए तेजस्वी को आगे बढ़ाया है और तेजस्वी के लिए हामी भड़ी है वही अगर बात करें परदेश अध्यक्ष को लेकर लगतार चर्चा है कि परदेश अध्यक्ष कौन होगा जग्दान अंसिंग के बाद जग्दान अंसिंग आने वाले दो-तीन महीनों में राजत के परदेश अध्यक्ष नहीं रहेंगे और वो राष्टिये जनतादल के परदेश अध्यक्ष चे हट जाएगे पहले भी इस्तिपे की बात आ चुकी है लेकिन अब खबर यह है कि जग्दान अंसिंग के बाद व मिलती नहीं है खबर यह है कि जग्दान अंसिंग के बाद तीन-चार ऐसे नेता है जो लाइन में है और राष्टिये अध्यक्ष के साथ साथ परदेश अध्यक्ष की कूरसी में फेर बदल के साथ उनकी लोटरी लग सकती है तेश्वी की बात कर ले तो राष्टिये अध् नेता है जो इस लाइन में है जिसमें पूर्व मंत्री है पूर्व विधायक है ये साड़े लोग है पार्टी में जो काफी लंबे समय से काम कर रहे हैं सबसे पहले अगर बात करें तो आलोक मेहता के बाड़े में चर्चा है तो बिहार सरकार में मंत्री रहे है इसके पहले जब राष्टिय जन्तादल की सरकार बनी थी तो वो मंत्री बने थे और कही न कहीं मुहदी नगर से जब वो जीत कराए तो ये सपस्ट हो गया था उस दर्मयान की राष्टिय जन्तादल इन्हें बड़ी जिम्यदारी दे सकती है लेकिन अब सरकार रही नहीं तो प्रदेश सद्यक्ष की चर्चा में कहीं वो आगे चल रहे है उसके बाद अगर बढ़े तो पूर्व मंत्री स्याम रजक की बात भी सामने आती है पहला तो दलित चेरा है और काफी सक्रियता के साथ राष्टिय जन्तादल में रहे हैं दूसरा पूर्व मंत्री रहे हैं नितीश कुम की भी दिखी थी जब उन्हें मंत्राले राष्टभार नहीं दिया गया और साथी स्याम रजक को बिहार विदान परिशद नहीं भेजा गया लेकिन अब ख़बर ही है कि स्याम रजक की भी लोटरी लग सकती है उन्हें भी बेजा आ सकता है सिवचंदर राम सहीत कई अन्य हैं हाला कि राष्टिय जन्तादल किसी दलित नेता को इस बार बनाने के फिराग में है इसलिए कि जगदारान सिंग सवन कोटे से आते हैं और सवन के तोर पे जगदारान सिंग ने काफी लंबे समय तक पार्टी की सेवा की 2019 के आस पास से जगदारान सिंग पार्टी के परदेश अध्यक्स के पद पर बने हुए हैं ऐसे में देखना है होगा कि राष्टिय कारिकार्णी की बैठक में राजत सुप्रीम लालू परसाद यादों क्या फैसला करते हैं इसलिए कि लालू परसाद यादों के हाथ में ह सब कुछ है और वो ही पार्टी के राष्टिया देख्स के तौर पर सब कुछ समाल रहे हैं 816-700 धन्यवाद